खबर श्रावस्ती जनपद के इकौना थाना क्षेत्र के अहिरनपुरवा चमगढ़ा से है, जहां पर पुराने रंजिश के चलते मारपीट की घटना को अंजाम दिया गया। इसमें मां बेटी घायल होकर इकौना थाने पहुंची और विपक्षियों के विरुद्ध तहरीर देकर कार्रवाई की मांग की। आप सभी का Sabse Tez Khabar Shravasti चैनल में स्वागत है। चैनल को लाइक, शेयर एवं सब्सक्राइब करें, साथ ही घंटी का बटन दबाना न भूलें, जिससे हर खबर आपको सबसे पहले मिलती रहे। खबर उत्तर प्रदेश के श्रावस्ती जनपद के थाना क्षेत्र इकौना इलाके के अहिरनपुरवा चमगढ़ा से है, जहां की महिला लाखों मती पत्नी राम केवट ने इकौना थाने में पहुंचकर बताया कि विपक्षी गण लक्ष्मी नारायण पुत्र राजा राम, दीप नारायण पुत्र राजा राम, रानी पत्नी दीप नारायण, पूजा पुत्री दीप नारायण जो गांव की हैं, अपने घर के सामने महिला झाड़ू लगा रही थी, तभी पुरानी रंजिश के चलते विपक्षीगण एकजुट होकर महिला को गाली गलौज देने लगे। जब इसका विरोध किया गया तो महिला को मुक्का थप्पड़ लाठी डंडा से मारने पीटने लगे, जिस पर महिला के सिर पर गंभीर चोटें आईं। हल्ला गुहार सुनकर उसकी लड़की मोहिनी पुत्री राम केवल भी मौके पर पहुंची और बीच बचाव कराने लगी, जिसमें पुत्री के साथ भी मारपीट की गई। इस घटना में मां बेटी घायल हुई। दोनों ने इकौना थाने में पहुंचकर विपक्षियों के विरुद्ध तहरीर देकर कार्रवाई की मांग की, जिस पर पुलिस ने मामला दर्ज करते हुए दोनों को मेडिकल परीक्षण के लिए इकौना अस्पताल भेजा। श्रावस्ती जनपद के थाना क्षेत्र इकौना इलाके के अहिरनपुरवा चमगड़ा गांव का यह पूरा मामला है, जहां पर मारपीट की घटना को अंजाम दिया गया। बताया जा रहा है पुरानी रंजिश के चलते यह वारदात सामने आई। इकौना सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र की ये तस्वीरें हैं, जहां पर पुलिस की मौजूदगी में मां बेटी को पहुंचाया गया। यहां पर डॉक्टरों ने दोनों का दवा उपचार करने के बाद मेडिकल परीक्षण से पुलिस को अवगत कराया। साथ ही पुलिस इस मामले में जांच पड़ताल तथा कार्रवाई में जुट गई। श्रावस्ती जनपद के थाना क्षेत्र इकौना इलाके के अहिरनपुरवा चमगड़ा गांव की यह घटना है, जहां पर पुरानी रंजिश के चलते मां बेटी के साथ मारपीट की घटना को अंजाम दिया गया।